ड्रामे के स्टार्ट में हम देखते हैं हमारी हीरोइन को, जिसका नाम है टैंगलू। वो अपने किसी फ्रेंड के साथ romance कर रही होती है। और इधर हम देखते हैं अपने हीरो फैंग फू को, जो कि हॉस्टल के बाहर उसका वेट कर रहा होता है। तभी फैंग फू का फ्रेंड आके उसे बताता है कि उसकी girlfriend वहाँ पे किसी लड़के के साथ उसे चीट कर रही है। और ये सुन करके फैंग फू तुरंत चला जाता है। अपार्टमेंट में पहुँचने के बाद फैंगफू देखता है कि टैंगलू अपने दोस्त के साथ सच में romance कर रही है, जिस पर फैंगफू टैंगलू से पूछता है कि तुमने मुझे धोखा क्यों दिया? तो टैंगलू बोलती है कि पैसों के लिए, मैं अभी एक साल में ग्रेजुएट होने वाली हूँ और तुम्हारे पास पैसे नहीं है, तो तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हारे साथ मुश्किल की लाइफ जीऊँगी? फिर टैंगलू का फ्रेंड बोलता है कि जो मैं तुम्हें उसे दे सकता हूँ वो तुम नहीं दे सकते हो, इसलिए तुम टैंग को भूल जाओ। साथ ही टैंग बोलती है फैंग से कि अगर तुम्हारे पास पैसे होंगे तो मैं तुम्हारे पास भी आ जाऊंगी, मुझे उससे फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन है सामने, मेरे लिए पैसे इंपॉर्टेंट है। और फैंगफू को बहुत बुरा लगता है, वो बोलता है कि तुम टैंग याद रखना ये अपने वर्ड्स, और मैं भी याद रखूँगा। और ये कह के बेचारा वहाँ से रोते हुए चला जाता है। और इधर उसके जाते ही टैंग भी रोने लग जाती है, जिससे हमें ये पता चलता है कि टैंग फैंग को सच में धोखा देना नहीं चाहती थी। और साथ ही हमें फ्लैशबैक में दिखाते हैं कि कैसे मनी लेंडर्स उसकी माँ को परेशान कर रहे होते हैं। साथ ही उसकी माँ के एक्सीडेंट हो जाने के बाद उसकी माँ कोमा में चली जाती है और उसको ही सारे पैसे चुकाने पड़ते हैं, उसकी माँ के इलाज के लिए भी और जो उसने कर्जा लिया था उसके लिए भी। और इन सब के चलते वो फैंग का कॉलेज ईयर बर्बाद करना नहीं चाहती थी, ना ही उस पर बोझ बनना चाहती थी। साथ ही टैंग का फ्रेंड उसकी और उसकी माँ का पूरा खर्चा उठा रहा था और अब्रॉड में उसकी माँ का इलाज कराने जा रहा था। इधर हम देखते हैं कि फैंगफू अपने हॉस्टल रूम में आ जाता है और वो बहुत ज़्यादा दुखी होता है और अपने ग्रैंडपा को फ़ोन करता है और उनसे कहता है कि ठीक है, मैं आपकी बात मानने को तैयार हूँ। फिर हमें दिखाते हैं पाँच साल के बाद का सीन, जहाँ हमारे हीरो की धमाकेदार एंट्री होती है। वो आज की डेट में बहुत बड़ा CEO बन चुका होता है और बहुत हैंडसम भी लग रहा होता है। कंपनी में उसकी एंट्री होते ही सारे एम्प्लॉयज़ तो बिल्कुल उसके आगे पीछे करने लगते हैं और वो एक सुपरस्टार की तरह एंट्री ले रहा होता है, बिल्कुल पूरे टशन और रौले के साथ। और फिर हम देखते हैं आगे कि टैंगलू हमारी हीरोइन उसी कंपनी में अपनी ज्वाइनिंग के लिए आती है। वो CEO के सेक्रेटरी को देख के बोलती है, ऐसा क्यों लग रहा है कि मैंने आपको पहले देखा है? और सेक्रेटरी हंसते हुए उसे बोलता है कि सर आपको केबिन में बुला रहे हैं। और यहाँ हम देखते हैं कि हमारा हीरो बेसब्री से हमारी हीरोइन का इंतजार कर रहा होता है, क्योंकि उसको बदला जो लेना है। यहाँ पर टैंग अपने आप को इंट्रोड्यूस करती है और अपने बारे में बताती है। और जैसे ही हमारा हीरो फैंग पीछे मुड़ता है तो टैंग के तो होश ही उड़ जाते हैं। फैंग उसको हेलो बोलता है और कहता है कि फिर से मिलके खुशी हुई। तो टैंग उसको मना कर देती है जॉब से। और साथ ही फिर हम फ्लैशबैक देखते हैं जहाँ पे वो उसको रिजेक्ट कर रही होती है पैसों के लिए। टैंग इतना घबरा जाती है कि वो इस जॉब से फ़ौरन मना कर देती है और जाने लगती है।
और फिर उसको फैंग याद दिलाता है कि शायद तुमने कॉन्ट्रैक्ट सही से नहीं पढ़ा। कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है कि तुम्हें पेनाल्टी में टेन मिलियन देने होंगे अगर तुम ये जॉब टाइम से पहले छोड़ती हो। जिस पर टैंग बोलती है कि ये सब तुम्हारा प्लान है तो फैंग बोलता है कि ऑफ़ कोर्स ये एक ट्रैप है, वरना तुम्हारी क्वालिफिकेशन को देखते हुए तो तुम्हें इतनी हाई इनकम जॉब कौन देगा ऑफ़र। आज भी तुम बिल्कुल वैसे ही हो, पैसों के लिए कुछ भी करने को तैयार हो। और ये कहते हुए वो टैंग के बहुत करीब चला जाता है और साथ ही उससे कहता है कि अगर तुम चाहो तो इस ऑफ़र के बारे में सोच सकती हो, लेकिन इस बार मेरे पास टाइम की कमी है, मेरा टाइम बहुत प्रीशियस है। वो उसके करीब ही होता है कि तभी टैंग की स्टेप सिस्टर आ जाती है और वो उन दोनों को तो देख के मुँह बना लेती है और बोलती है कि तुम कैसे आ गई यहाँ पर। जिस पर फैंग टैंग को जलाने के लिए अपनी उसकी सिस्टर के करीब जाता है और कहता है कि मैं इंट्रोड्यूस कराता हूँ, ये मेरी फियांसे है टैंग हुआन और इसी कंपनी में काम करती है। और ये कह के वो टैंग के एक्सप्रेशन को देखने लग जाता है कि उसको जलन हो रही है कि नहीं। टैंग को तो सुन के धक्का सा लगता है कि तुम मेरी सिस्टर के साथ ही हो, तुम्हें और कोई नहीं मिली। उसको जलाने के लिए फिर उसकी स्टेप सिस्टर हुआन बोलना शुरू कर देती है कि अगर मेरी सिस्टर की वजह से तुम मेरे साथ हो, अगर उसने एक अमीरजादे के लिए तुम्हें नहीं छोड़ा होता तो तुम मेरे फियांसे नहीं होते। और फिर दोनों टैंग के सामने लबी लबी होने लगते हैं। फैंग हुआन को बोलता है कि सात बजे हमारी डिनर डेट है तो तुम याद रखना। ये सुन के टैंग जाने लगती है तो लेकिन उसको हुआन रोक देती है और फिर वो बहाना मारती है फैंग के सामने कि मेरे पास बहुत ज़्यादा काम है आज, तो मैं लेट हो सकती हूँ। तो फैंग बोलता है कि क्यों ना तुम्हारा काम आज टैंग संभाल लेगी और इस तरह से तुम लेट भी नहीं होगी। टैंग को तो बहुत ख़राब लगता है। इधर उसकी बहन आती है, उसको काम समझाने लग जाती है। फिर फैंग और हुआन वहाँ से निकलने लगते हैं कि तभी हुआन के पैर में लग जाता है। वो पूछता है क्या हुआ, वो बोलती है कि नए जूते हैं ये इसलिए। तो वो टैंग को बोलता है कि अपने शूज़ चेंज कर लो, तो टैंग उसको देखती रह जाती है। तो फैंग अपने पॉकेट से पैसे की गड्डी निकाल के उसको देता है और कहता है कि इतने काफ़ी होंगे तुम्हारे लिए। फैंग का ये बिहेवियर देख करके टैंग को अपना फ्लैशबैक याद आता है, जहाँ पर उसको भी उस सेम प्रॉब्लम होती है जूतों के साथ में, और फैंग उसको हेल्प करता है और अपने शूज़ उसको देता है और उसके शूज़ खुद ले लेता है। फिर हम प्रेजेंट में देखते हैं कि टैंग को ये ह्यूमिलेशन ख़राब तो लग रहा होता है, लेकिन वो बोल्ड होकर के स्माइल करते हुए पैसों की गड्डी ले लेती है और उसको शूज़ दे देती है। फैंग चाहता था कि टैंग को बुरा लगे, लेकिन उसको स्माइल करते हुए देख के तो वो और ज़्यादा चिढ़ जाता है, इसलिए उसको हर्ट करने के लिए और वो सेम चीज़ रिपीट करता है। वो उसकी बहन हुआन को बैठा करके शूज़ पहनाने लगता है ताकि टैंग को और बुरा लगे। इस समय फैंग टैंग से बहुत ज़्यादा नफरत करता है और उसको हर जगह हर्ट करने के लिए और ह्यूमिलेट करने के लिए तैयार रहता है और कहीं से भी कोई मौका नहीं छोड़ता है।
फैंग को ये सब करते हुए देख करके टैंग लोग को तो खराब लग रहा होता है और वो साथ साथ अपने फ्लैशबैक को भी याद कर रही होती है कि किस तरह से वो ये सब चीज़ें उसके लिए करता था और आज उसकी बहन के लिए कर रहा है। लेकिन फिर भी वो स्ट्रांग रहने की एक्टिंग करती है और बाहर चली जाती है फैंग के केबिन से। बाहर जाते ही वो वॉल से चिपक जाती है और अपने इमोशंस को कंट्रोल करती है और अपना को समझाती है कि वो यही तो चाहती थी कि फैंगफू अपनी लाइफ में मूव ऑन करे और उसकी वजह से अपना पढ़ाई और करियर चौपट ना करे।
फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं जहाँ पे फैंग हुआन को डिनर के लिए लेके आता है। हुआन उससे बोलती है कि कार से तुम क्या बाहर नहीं आओगे, लेकिन फैंग उसको अपनी वीडियो कॉन्फ्रेंस का बहाना मार करके वहाँ से निकल जाता है। ये देखकर को तो हुआन को बहुत गुस्सा आता है। और फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि टैंग अपने घर पे आती है और वो बहुत सैड होती है। वो फैंगफू के बारे में ही सोच रही होती है कि तभी डोरबेल बजती है और वो डोर ओपन करने के लिए डोर के पास आती है। वो जैसे ही डोर ओपन करती है उसको फैंगफू दिखाई पड़ता है। अब टैंग फैंग को तो देख कर के बहुत ज़्यादा चौंक जाती है क्योंकि वो यहाँ पे उसको बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रही होती है और वो उससे पूछती है कि तुम यहाँ पे क्या करने आए हो, लेकिन फैंगफू तो धनधनाते हुए कमरे के अंदर आ जाता है और बड़ी ही बारीकियों से उसका कमरा देखने लगता है और बोलता है कि तुम इस तरह की मिजरेबल लाइफ जी रही हो। तो टैंग उसको बोलती है कि it's none of your business, तुम यहाँ पर क्यों आए हो। तो फैंग उसको बोलता है कि तुमने हैनवन के साथ में मुझे मिलकर चीट किया इस तरह की लाइफ के लिए। तो वो बोलती है कि तुम्हें मेरा एड्रेस कैसे मिला। तो वो बोलता है कि तुम मेरी कंपनी की एम्प्लॉई हो, तुम्हारी इन्फॉर्मेशन मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं है। टैंग उसको जाने के लिए बोलती है, लेकिन फैंग टैंग को पकड़ लेता है और बोलता है कि मेरी करंट वर्थ के हिसाब से तुम्हें इस तरह का एटीट्यूड मेरे सामने नहीं रखना चाहिए और अगर तुम मुझसे माफ़ी मांग लेती हो तो मैं तुम्हें माफ़ करके हम आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन टैंग उसको मना कर देती है। वो बोलती है कि वो बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं करती है। तो उस पर फैंग को और गुस्सा आ जाता है। वो कहता है कि तुम्हारे पास इकलौता मौका था तुम्हारी जान बचाने के लिए, लेकिन तुमने उसको भी गंवा दिया। अब मैं तुमको कैसे भी नहीं छोड़ने वाला हूँ। और ये कह के वो गुस्से में टैंग को किस करने लगता है। टैंग उसको छुड़ाती है लेकिन वो मानता नहीं है और उसके बाद टैंग उसको छोड़ती है तो हम देख सकते हैं कि उसके होठों से खून निकल रहा होता है। टैंग उसको बोलती है कि हमारे बीच सब कुछ ख़त्म हो चुका है। तो फैंग उसको बोलता है कि तुम अपने आप को ज़्यादा भाव मत दो, ये मैं सोचो कि मैं तुमसे ऑब्सेस्ड हूँ, ये तो मैं बस सिर्फ फ़न के लिए कर रहा हूँ। तो टैंग कहती है कि तुम एक इंगेज पर्सन हो, तुम्हें इतनी रात में किसी और औरत के घर में रहना शोभा नहीं देता है। और वो इससे फिर सुन के फैंग जाने लगता है, लेकिन वो जाते हुए सोचता है कि टैंग तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता, मैं तो अपना बदला लेके रहूँगा। फिर हम देखते हैं कि टैंग उसके बारे में सोच के बैठ जाती है और फिर उनका पास्ट हम देखते हैं जो कि फ्लैशबैक में हम दिखाते हैं, जहाँ पर फैंग टैंग को हग करता है क्योंकि वो मार्केट में खो जाता है और वो डर जाती है। वो उससे बोलता है कि तुम परेशान मत हो, मैं कभी भी कहीं नहीं जाऊँगा और तुम्हें खुद से अलग कभी नहीं करूँगा। फिर हम देखते हैं प्रेजेंट का सीन जहाँ पे टैंग ये सोचती है कि मैंने तुम्हें हमेशा के लिए लेकिन खो दिया है और तुम मुझसे इतना नफरत करते हो आज की डेट में, लेकिन मैं तो भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ और मैंने तुमको बहुत मिस किया। वो ये अपने बारे में सोच ही रही होती है कि तभी उसका फ़ोन बजता है।
वो फ़ोन उठाती है। फ़ोन उसके फ्रेंड हानवैन का होता है। हानवैन उसको बताता है कि उसकी मदर की तबीयत में थोड़ा सुधार आया है और ये गुड न्यूज़ है डॉक्टर के हिसाब से। और साथ ही उसको बोलता है कि लुलू तुम परेशान मत हो, मैंने मेडिकल बिल भर दी, भर दिया है और तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। टैंगलू हैनवैन को थैंक यू बोलती है और उसके बाद वो अपनी मदर के हॉस्पिटल जो कि अब्रॉड में वहाँ पे फ़ोन लगाती है और उनसे बोलती है कि मेरी मदर का प्लीज़ बिल मुझे सेंड करिए। बिल मिलने के बाद वो अपने आप से कहती है कि मैं जल्दी ही इस बिल को हानवैन को चुका दूँगी। और फिर हम नेक्स्ट डे का सीन देखते हैं जहाँ पे वो ऑफिस में कॉन्फ्रेंस रूम में बैठ रही होती है कि तभी पीछे से हुआन आ जाती है और वो टैंगलू को बोलती है कि जाके मेरे लिए कॉफ़ी बनाओ। तो टैंग बोलती है कि मैं भी डिज़ाइनर हूँ। तो वो बोलती है कि और तुम मेरी सबॉर्डिनेट भी हो, तुम्हारा परफॉर्मेंस अप्रेजल मेरे हाथ में है, तो अगर तुमको अच्छा इंक्रीमेंट चाहिए तो जाके मेरे लिए कॉफ़ी बनाओ। तो टैंगलू उसके बाद उठ के चली जाती है। और फिर हम फैंग को देखते हैं जो मन ही मन ये सोच रहा होता है कि तुमको मैं मजबूर कर दूंगा टैंग मेरे पास आने के लिए और माफ़ी मांगने के लिए, तो मैं इतना बुली करवाऊंगा। फिर हम देखते हैं कि टैंग से कॉफ़ी वो छीन के उसकी सिस्टर हुआन उस पर गिरा देती है और वो बोलती है तुम किसी काम की नहीं हो। तो वो टैंग भी उसको बोलती है कि मैं यहाँ पे ये सब काम के लिए नहीं आई हूँ, एक मैं डिज़ाइनर हूँ। तो वो उसको चाटा मारने जा रही जा ही रही होती है कि वहाँ पे फैंग फू आ जाता है और वो हुआन को रोक लेता है और उससे कहता है कि मैं नहीं चाहता हूँ कि तुम इसको मारने में अपना हाथ गंदा कर लो और ये सब कुछ तुम्हें शोभा भी नहीं देता है। तो उसके साथ कहता है कि जाके क्लीन अप करो। टैंग सॉरी बोलती है अपने इस बिहेवियर के लिए और वो वहाँ से जा ही रही होती है कि फैंग उसको पकड़ लेता है और उसको फिर अपने साथ में घसीट के ले जाता है। और फिर हम यहाँ देखते हैं कि फैंग टैंग को लेकर के एक क्लोथिंग स्टोर में आया होता है। वो उसको तरह तरह की ड्रेसेस चेंज करवा रहा होता है क्योंकि उसको उस पर वैसे भी गुस्सा होता है और साथ ही वो उसको तंग करने में इंजॉय कर रहा होता है। अब उससे कई तरह की ड्रेसेस पहनवा के रिजेक्ट करवा चुका होता है मुंह बना बना कर। फिर उसके बाद वो टैंग को खुद ही लेके जाता है और उसके लिए एक वाइट कलर की ड्रेस पसंद करता है और वो उसकी तरफ फेंकते हुए बोलता है कि इसको पहन कर आओ। टैंग ट्रायल रूम में चली जाती है, वो ड्रेस ट्राई कर रही होती है और साथ ही सोचती है कि फैंग कितना बदल गया है, वो पहले ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। और फिर हम देखते हैं कि फैंग भी उस ट्रायल रूम के अंदर पहुंच जाता है। इसको देखकर टैंग तो बहुत डर जाती है, लेकिन फैंग वो उसको मोड़ के पीछे से हग कर लेता है और वो उसको बोलता है कि पहले तुम वाइट में बहुत सुंदर लगती थी क्योंकि तुम प्योर और काइंड थी। तो टैंग उसको बोलती है क्या मतलब है आपके कहने का? तो कहता है लेकिन अब तुम बिना कपड़ों के ही अच्छी लगती हो। और ये कह के उसकी ज़िप खोलने लगता है। तो टैंग उससे डर जाती है, वो बोलती है तुम ये क्या कर रहे हो? तो फैंग उसको बोलता है कि तुम्हें इतनी शर्म क्यों आ रही, तुम तो ये काम बहुत मर्दों के साथ कर चुकी हो ना। तो टैंग उसको बोलती है कि तुम्हारी फियांसे है, बेटर है कि तुम इस तरह की हरकत किसी वुमन के साथ मत करो।
फैंग उससे बोलता है कि तुम इसका मतलब हुआन से जल रही हो। तो टैंग उसको मना करती है और उसको धक्का देती है हटने के लिए, लेकिन वो उसको रास्ता रोक के रखा होता है, उसको मना करता है और वो बोलता है कि तुम अपनी सिस्टर से जल रही हो, तुम इसीलिए चिढ़ रही हो। तो उसको समझाती है मेरी सिस्टर और मेरे लिए बीच में कोई कंपैरिजन नहीं है। तो वो बोलता है कि हाँ तुम सही कह रही हो, कोई कंपैरिजन नहीं है, क्योंकि वो तुम्हारी तरह लोगों का बिस्तर गर्म नहीं करती है और ना ही फिर इनोसेंट होने का ढोंग करती है। इस पर टांगलू फैंग को चाटा जड़ देती है और कहती है कि अगर ऐसा ही है तो तुम हुआन को अपने साथ कपड़े लेने के लिए क्यों नहीं लाए हो, मुझे क्यों लाए हो? तो फैंग उस पर हंसता है और वो बोलता है कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारे लिए मैं सॉरी फील करता हूँ? नहीं, जो मैं तो ये फील करता हूँ कि तुम्हें तुम्हारे साथ ऐसा ही होना चाहिए, तुम यही डिज़र्व करती हो। फिर हम उनके पास का फ्लैशबैक सीन देखते हैं जहाँ पे टांगलू और फैंगफू दोनों ही एक रूम में होते हैं और वो दोनों एक दूसरे के साथ में थोड़ा सा ऑकवर्ड बिहेव कर रहे होते हैं क्योंकि ये उनका फर्स्ट टाइम होता है। और फैंग टैंग को नॉर्मल करने की कोशिश करता है, वो ऑकवर्ड होते हुए भी उसको किस करता है। किस करते हुए वो उसको बेड पे ही लिटा देता है और फिर उससे कहता है कि तुम दुनिया की मेरे सबसे खूबसूरत लड़की हो मेरी नज़रों में और तुम बहुत ही प्योर और काइंड हो और मैं तुमसे बहुत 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 और बहुत प्यार करता हूँ। और ये कह कर के फैंगफू टांगलू के साथ फिर से romance करने लगता है और इस तरह से वो अपना टाइम स्पेंड करते हैं। और फिर हम प्रेजेंट का सीन देखते हैं जहाँ पे टांगलू ये सोच रही होती है कि एक टाइम था जहाँ पे फैंग उसकी इतनी इज्जत करता था और आज का टाइम है कि उसके लिए इतने गंदे शब्द बोलता है। और तभी उसको फैंगफू घसीट के ले जाता है एक पार्टी में। ये पार्टी बिजनेस की पार्टी होती है। लू बोलती है फैंग से कि तुम इसलिए मुझे लाए थे, तो फैंग बोलता है ऑफ कोर्स मैं अब इस पार्टी में अपनी फियांसे को तो ला नहीं सकता हूँ। और इधर मिस्टर होजू तो टैंग को देख के बहुत खुश हो रहा होता है और फैंग बोलता है कि मैं आपके लिए स्पेशल गेस्ट को लेकर के आया हूँ। और फिर वो कहता है कि टैंग से कि तुम मिस्टर होजू के लिए ड्रिंक करो और उनको सर्व भी करो। आदि बोलता है कि तुम्हें तो पता है ना पैसे कितनी मुश्किल से कमाते हैं, तो शुरू हो जाओ अब। मिस्टर होजू तो टैंक के बगल में आके बैठ जाता है और वो बोलता है कि मैं हर हर एक ग्लास का ड्रिंक के लिए थाउजेंड युआन दूंगा और वो ये कह के कुछ पैसों की गड्डी रख देता है उसकी प्लेट पे और कहता है मेरे लिए ड्रिंक करो।
अब टैंग को तो बहुत बुरा लगता है, वो फैंग की तरफ देखती है, लेकिन फैंग उसको कुछ भी नहीं कहता है। तो वो भी खुशी खुशी लग जाती है उसके साथ ड्रिंक करने के लिए और मिस्टर होजू को भी सर्व करने लगती है। और इधर फैंग को देख करके थोड़ा ये सब गुस्सा आने लगता है और टैंग मिस्टर होजू के साथ में एक के बाद एक गिलास ड्रिंक किए जा रही होती है और फैंग भी लगातार उनको नोटिस कर रहा होता है गुस्से में। वो तो टैंग को परेशान करने के लिए लाया होता है, लेकिन उल्टा फैंग खुद ही यहाँ पे परेशान हो रहा होता है लोगों को इस तरह से देख करके। टैंग भी फैंग को चिढ़ाने के लिए तो बैक टू बैक ड्रिंक किए जा रही होती है फिर, लेकिन फैंग तभी टैंग को पकड़ लेता है उसका हाथ। लेकिन टैंग उससे बोलती है कि मिस्टर फैंग, मैं तो आपकी कंपनी के लिए पैसे कमा रही हूँ और डील भी क्रैक कर रही हूँ, तो फिर आप मुझे रोक क्यों रहे हैं? और फिर मिस्टर होजू के साथ फिर से ड्रिंक करने लग जाती है। इधर फैंग का तो बुरा हाल हो रहा होता है, वो इन दोनों को देख देख के अंदर ही अंदर बहुत जेलस फील कर रहा होता है। और इस तरह से मिस्टर होजू भी टैंग के बहुत करीब आ जाता है और उसके साथ में फ्लर्ट करने लगता है और फैंग से तो ये सब बर्दाश्त भी नहीं हो रहा होता है और गुस्से से उसके हाथ का ग्लास टूट जाता है और वो उन्हें रुकने के लिए कहता है, जिस पर मिस्टर होजू कहता है मिस्टर फैंग आप तो ये गेस्ट मेरे लिए लेके आए थे, अब आप क्यों रोक रहे हैं? और फैंग बिना कुछ कहे उससे उसको वहाँ से ले जाता है। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि फैंग टैंग को टैंग के घर ले आता है और वो उसको वहाँ पर संभालने की कोशिश करता है, लेकिन टैंग उस पर गुस्सा कर रही होती है क्योंकि टैंग तो फैंग से नाराज़ थी थोड़ी देर पहले। तो फैंग बहुत तेज़ गुस्से में बोलता है टैंग से कि वो उससे अभी भी प्यार करता है और वो इस तरह की हरकत करके उसको हर्ट करती है, जिस पर टैंग भी उससे नशे की हालत में बोल देती है कि वो भी उसी से प्यार करती है और आज की हरकत से टैंग को भी फैंग ने हर्ट किया। टैंग ये सुन के बहुत इमोशनल हो जाता है और वो उसको सॉरी बोलता है और वो बोलता है कि उससे वो बहुत ज़्यादा प्यार करता है और ये कह के वो उसको किस करने लगता है और इस तरह से वो दोनों फिर से romance करने लगते हैं। फैंग उसको अपने पूरे प्यार के साथ किस कर रहा होता है। वो दोनों romance कर ही रहे होते हैं कि इसी बीच में टैंग का फ़ोन बजता है और फैंग उस फ़ोन में देखता है कि हैजन का नंबर है। फैंग फ़ोन पिक कर लेता है, वो हेलो बोलता है। तो हैंजन फैंग से बोलता है कि चाइना में तो इस समय रात होगी, तो तुम इतनी रात में टैंग का फ़ोन क्यों इस्तेमाल कर रहे हो? फैंग उसको भड़काने के लिए बोल देता है कि तुम सोचो इतनी रात में हमने साथ में क्या किया होगा और मेरे स्वीट torture से टांग थक गई है, इसलिए तुम फ़ोन रखो, और ये कह के वो फ़ोन रख देता है। और फिर फैंग टैंगलू को उठा करके उसके बेडरूम में ले आता है और इधर हैंजन चाइना की इमीडिएट फ़्लाइट बुक करता है। फिर हम बेडरूम का सीन देखते हैं।
टैंगलू को होश आता है और वो जब अपने आप को फैंग की बाहों में देखती है तो एकदम से शौक जाती है और वो एकदम से हड़बड़ाते हुए उठती है और फिर घबराते हुए फैंग से पूछती है कि हम दोनों एक साथ क्यों हैं, तुम मेरे घर में क्या कर रहे हो। फैंगफू भी टैंगलू को टीज करते हुए बोलता है कि तुम्हें नहीं पता हम दोनों एक साथ क्यों हैं, हमने कल रात क्या किया। तो टैंगलू मना करती है कि ऐसा कुछ नहीं हो सकता। जिस पर फैंग उससे बोलता है कि तुम इतना भी क्या शाई फील कर रही हो, ऐसा तो नहीं है कि हमने ये पहली बार किया है। और फिर वो उसके करीब आता है और करीब आके उससे बोलता है कि घबराओ मत, मैंने तुम्हें कल रात में टच भी नहीं किया है, लेकिन अगर तुम्हारा स्पॉन्सर ये बात ना माने तो उसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। तो टांग उससे बोलती है कि हैनवेन तुमने उससे कॉन्टैक्ट क्यों किया? जिस पर फैंगफू बोलता है कि तुम्हें बड़ी चिंता है ना उस अपने स्पॉन्सर हैनवेन की, तो याद रखो कि आज की डेट में फू फैमिली के पास उस हैनवेन से ज़्यादा हज़ार गुना एसेट्स और वेल्थ हैं। तुम कहो तो मैं तुम्हारा स्पॉन्सर बन जाता हूँ अब से। तो टैंग उससे बोलती है आपका कहने का मतलब क्या है, आप ऑलरेडी इंगेज्ड हैं। तो फैंगफू उसके करीब आता है और कहता है कि तुम कहो तो मैं शादी के बाद भी एक मिस्ट्रेस रख सकता हूँ। जिस पर टैंग उसको धक्का देकर के कमरे से बाहर चली जाती है। और फिर हम देखते हैं कि डोर पे नॉक होता है और टैंगलू डोर ओपन करती है। वो देखती है कि हुआन वहाँ पर आई हुई है। उसके मना करने के बाद भी हुआन अंदर चली आती है। तो टैंगलू उससे पूछती है कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? तो हुआन उससे बोलती है कि मुझे यहाँ पे क्या करना चाहिए, तुम कहती थी ना कि मेरी मदर मिस्ट्रेस है, लेकिन आज तुम तुम वही खुद काम कर रही हो, मेरे फियांसे को सिड्यूस कर रही हो। और ये कह के वो उसको ब्लेम करने लगती है। वो बोलती है कि तुम यहाँ पर इसीलिए आई हो, मेरे फियांसे को सिड्यूस करने के लिए। वो ये सब बोल ही रही होती है कि तभी पीछे से फैंग आ जाता है और वो कहता है कि तुम आ गई। फिर वैन बोलती है कि रात में तो आप काफ़ी थक गए होंगे। इस पर टांग कहती है इसका मतलब तुमने इसे यहाँ पे बुलाया है। तो फैंग बोलता है कि हाँ, मुझे रात के काम के बाद मेरी फियांसे पिक नहीं करेगी तो कौन करेगा। फिर टैंग बोलती कि क्या फैंगफू तुम्हें मुझे इस तरह से ह्यूमिलेट करना ज़रूरी है? तो फैंग बोलता है कि हाँ बिल्कुल, तभी तो मुझे खुशी मिलेगी। इन दोनों के बीच की टेंशन देखकर कि हुवैन तुरंत बोल पड़ती है कि मेरी सिस्टर ने कल मेरे फियांसे का बहुत टेक केयर किया, मैं इस बात की रिवॉर्ड तुम्हें ज़रूर दूंगी। और ये कह के वहाँ से वो लोग चले जाते हैं। नेक्स्ट डे टैंगलू अपने ऑफिस पहुँचती है। वो वहाँ पहुँचती है और देखती है कि एम्प्लॉयज़ आपस में गॉसिप कर रहे हैं उसके करेक्टर के लिए करके। कोई बोलता है कि वो अपनी सिस्टर के फियांसे को सिड्यूस कर रही है, कोई बोलता है कि वो इसी वजह से उसने कंपनी ज्वाइन की है, ब्ला ब्ला ब्ला। और उसके बाद वो देखती है कि एक लैपटॉप में वीडियो चल रहा है जिसमें कि फैंग उसको गोद में उठा करके कमरे में जा रहा होता है। ये वीडियो देखकर तो, तो टैंगलू की हालत ख़राब हो जाती है। तभी उसकी सिस्टर आती है और उसको बोलती है फैंगफू उसको अपने ऑफिस के केबिन में बुला रहा है।